Hey guys, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे oceanography के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is ocean currents. और ocean currents के टाइप्स देखेंगे कि कितने टाइप्स के ocean currents देखने को मिलती हैं, और उसी के साथ हम उन फैक्टर्स के बारे में बात करेंगे जो हमारे ocean currents को इन्फ्लुएंस करती हैं। सो, इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें एंड कमेंट करें। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो, इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि टर्म करंट जो है उसको हम कैसे डिस्क्राइब करते हैं। तो जो करंट है वो होता है मोशन ऑफ the ocean, कि जो हमारा कंटिन्यूस या हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होती है हमारे जो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, जो एक डेफिनाइट डायरेक्शन में जो हमारी हमारी सी वाटर जो है वो currents के थ्रू फ्लो करता है from one place to another, उसको हम बोलते हैं currents. And they play a very vital role in redistribution of temperature. तो सिर्फ oceans का ही नहीं, ये लैंड के जो हमारा टेम्परेचर होता है उसको भी रीडिस्ट्रीब्यूट करते हैं और एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जब हम हमारी ocean की जो currents हैं उनकी मूवमेंट होती है उसको हम बोलते हैं current. And ocean water is continuously in motion, कि जो हमारा ओशनिक वाटर होता है वो कभी भी स्टेबल नहीं होता, वो हमेशा कॉन्स्टेंटली मूव करता रहता है। And from north to south, east to west, up and down the shore, ocean water moves all over the place. कि चाहे वो नॉर्थ टू साउथ हमारी मूवमेंट हो हमारे oceans की, या फिर हमारे अगर हम बोले कि अप एंड डाउन, मतलब जो हमारे सी वाटर होता है उसके जो सरफेस वाटर होता है, या फिर हमारी जो डीप currents होती हैं, तो हर वे में हमारी जो ocean है वो मूव करते हैं। And these movements can be explained as a result of many several forces, कि बहुत सारी फोर्सेज ऐसी हैं जो अप्लाई होती हैं हमारे oceans पे, जिनकी वजह से ये मूवमेंट्स जो है वो हमें देखने को मिलती है। इसी में इंक्लूड होती हैं हमारी लोकल कंडीशंस ऑफ विंड, कि वहाँ पर किस टाइप की विंड जो है वो ब्लो करती है, वाटर या पोजीशन क्या है हमारी मून की और हमारे अर्थ की, and the sun the rotation of the earth की, हमारी जो अर्थ है वो अपने रोटेशन जो है उसकी कितने एक्सिस पे होती है, किस एंगल पे होती है, इस बेसिस पे भी टेम्परेचर रीडिस्ट्रीब्यूट होता है और उसी के साथ हमारी ocean जो currents हैं वो भी हो जाती हैं। And the position of land formations की हमारे जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं in the movement of our ocean currents. उसके बाद अगर हम बात करें हमारी ocean वेव्स की, तो ये ट्रांसफर करती हैं energy through the water over great distances की। अगर हमारा वाटर जो है मूव होगा तो इन्हीं वेव्स में हमारी एनर्जी जो है वो भी साथ के साथ ट्रांसफर होती है। जैसे अगर आप देखो कि ऑफ शोर जब हमारे पास बहुत ज़्यादा वेव्स होती हैं, लेकिन जब हमारा ऑन शोर आता है, जब हमारा जो बीच है वो आ जाता है या लैंड आ जाता है, तो इन्हीं वेव्स की जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा लो हो जाती है और यहाँ पर जो हमारा लैंड है वो हमारे एक तरह से वेव्स को एंड कर देता है। तो it means कि जो हमारा यहाँ पर लैंड है उसका भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है हमारे ocean currents में, और जो ट्रांसफर ऑफ एनर्जी है वो हमें देखने मिलती है ocean वेव्स के थ्रू।
तो अब बात करते हैं उन फैक्टर्स की जो हमारे ocean currents को जो है वो बर्थ देते हैं। तो फर्स्ट हमारे पास आ जाते हैं Planetary winds, उसके बाद हमारे पास आता है टेम्परेचर, सैलिनिटी और इसी के साथ हमारे पास आ जाता है इन रिलेशन density. उसके बाद हमारे पास आएगा द अर्थ रोटेशन की जो हमारा अर्थ का एक्सिस है वो कैसा है, उसकी वजह से क्या ऐसे फैक्टर्स हैं या क्या ऐसे हमारी कंडीशंस हैं जो डेवलप होती हैं जो ocean currents को बर्थ देती हैं। और उसी के साथ पास आता है ऑब्स्ट्रक्शन फ्रॉम लैंड, कि लैंड कैसे एक ocean current को बर्थ देते हैं और वैसे ही उसका जो है वो एंड कर देती है। सो, सबसे पहला जो फैक्टर है वो है हमारा द Planetary winds. और Planetary winds क्या होती हैं? जो हमारी अर्थ की विंड्स होती हैं जो अर्थ के मूवमेंट के साथ बनती हैं। So the general distribution of winds in the lower atmosphere. तो लोअर एटमॉस्फेयर कहाँ है? जहां पर हमारा ट्रोपोपॉज होगा। तो जो आपने ट्रोपोस्फेयर पढ़ा है वैसे ही ट्रोपोपॉज जो हमारा होता है उसी के साथ साथ ही ये सिर्फ विंड्स रहती हैं, उससे ज़्यादा जो इसका ऑल्टीट्यूड है वो नहीं देखने को मिलता और इनको हम बोलते हैं Planetary winds. और जो ये विंड्स हैं ये परमानेंट विंड्स होती हैं जो ब्लो करती हैं from one pressure belt to another. और अब प्रेशर बेल्ट क्या होता है? ये high pressure belt to low pressure belt में ट्रेवल करती हैं। तो हाई प्रेशर कहाँ पर होता है? जहाँ पर हमारा टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। वैसे ही लो प्रेशर में यहाँ पर रिवर्स हो जाएगा, जो हमारा टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ये हमारी जो है वो वन प्रेशर बेल्ट से अनदर में जो है वो ट्रेवल करेंगी from high to low pressure and accordingly they have been divided into trade winds, westerlies and polar easterlies. की जितना भी हमारे Trade winds हैं वो हमें देखने को मिलेंगे इक्वेटर के पास। उसी के साथ जो हमारे westerlies है वो आएंगे हमारे सिक्सटीज डिग्रीज में। उसके बाद जो पोलर ईस्टर्लीज हैं वो हमें मिलेंगे पोलर रीजन्स में। Oceanic circulation pattern roughly corresponds to the Earth's atmospheric circulation pattern. कि अगर आप बात करो ये हमारा ocean है और यहाँ पर हमारा लैंड है, तो अब लैंड से जो भी हमारी जो सरफेस विंड्स हैं या जो हमारी Planetary winds हैं जब वो ब्लो करेंगी तो उसी के साथ ही मिलकर वो क्या करेंगी, हमारे वाटर की जो डायरेक्शन है वो भी चेंज कर देंगी। हमारा वाटर जो है वो इस तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा। अगर हमारे पास जो हमारी विंड्स हैं वो इस डायरेक्शन की हैं तो जो हमारा ओशनिक वाटर है वो भी इसी साइड पर फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। तो इसी हिसाब से जो हमारी Planetary winds हैं वो कहीं ना कहीं कॉरस्पॉन्ड करती हैं with the earth atmospheric circulation pattern. आ जाती हैं हमारी Planetary winds, जिसमें जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन है, जो हमारा जीरो डिग्री पर इक्वेटर आता है, यहाँ पर होता है हमारा ट्रॉपिकल रीजन, जिसमें हमें देखने को मिलती है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। तो ये जो जोन है हमारा, यहाँ पर क्या होता है, जो हमारी Trade winds है, जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्ली Trade winds हैं, यहाँ पर बोले साउथ ईस्टर्ली Trade winds हैं, ये आपस में आकर कन्वर्ज होती हैं इस पॉइंट पे हमारे इक्वेटर को, और ये बहुत ज़्यादा स्टेबल एरिया होता है। उसके बाद जो अगर हम नॉर्थ ईस्ट हमारी Trade winds हैं उनकी बात करें, परमानेंट हमारी ईस्ट टू वेस्ट विंड्स होती हैं जो ईस्ट टू वेस्ट फ्लो करती हैं। जो हमारी अर्थ है, जो हमारी अर्थ है वो वेस्ट टू ईस्ट हमारा जो है वो रोटेशन लेती है। तो इसका मतलब है कि इसका जो यहाँ पर हमारे पास जो नॉर्थ ईस्ट Trade winds हैं वो इसके ऑपोजिट चलती हैं। नॉर्थ ईस्ट Trade winds क्या होंगी, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आएंगी, और साउथ ईस्ट जो होंगी वो हमारे पास आएंगी सदर्न हेमिस्फीयर में।
नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट से क्या होगा, जब यहाँ पर हमारी विंड्स आएँगी तो वो इस ट्रोपोपॉज की तरफ ऊपर की तरफ जो है वो रहेंगी, लेकिन वो लोअर एटमॉस्फेयर में रहते हुए ही यहाँ पर जो है वो कर्व बना लेंगी और जाकर हमारी जो हॉर्स लैटिट्यूड है, जो हमारा नेक्स्ट इसके बाद जो हमारा सेल बनेगा या जहाँ पर हमारी जो westerlies हैं वो जहाँ पर बननी शुरू होंगी वो वहाँ पर जाकर सिंक हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, जो हमारी हॉट एयर है, यहाँ पर क्या है हमारे पास वार्म एयर है जो राइज करेगी, उसके बाद क्या होगा वो यहाँ पर जाके यहाँ पर जो हमारा कंडेंसेशन है क्लाउड फॉर्मेशन होगा और उसके बाद जब ये कोल्ड हो जाएगी तो ये नीचे की तरफ सिंक हो जाएगी, क्योंकि जो इसमें हमारे पास लेवल है क्लाउड्स की वजह से वो बढ़ जाएगा और उसके बाद जो हमारी भारी एयर होगी, जो हमारी हैवी एयर होगी वो सिंक होगी और यहाँ पर ये अपना एक सेल कंप्लीट करेगी जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन में हमें देखने को मिलता है, उसको हम बोलते हैं हेडले सेल। और इसकी वजह से भी हमारे जो ओशनिक currents हैं वो इन्फ्लुएंस होते हैं। उसी के साथ अगर हम सेकंड सेल की बात करें तो वो हमारे पास आता है फेरल सेल। तो यहाँ ये हमारे पास इक्वेटर है एट जीरो डिग्री। तो यहाँ पर क्या होगा, जब हमारी जो वार्म एयर है वो राइज होगी इन ट्रोपोपॉज, उसके बाद यहाँ पर एक साइकिल बनाएगी और जो हमारी एयर है ये धीरे धीरे कूल डाउन होकर क्या होगी, सिंक हो जाएगी। इसी के साथ ये अपनी एक सेल बनाएगी जिसको हम बोलते हैं हेडले सेल। और हेडले सेल के बाद क्या होगा हमारे पास यहाँ पर कि जो हमारी वार्म एयर थी, वार्म एयर राइज हुई, उसके बाद जो हमारी कोल्ड एयर थी वो सिंक कर गई। तो अब जैसे वही उसी के साथ हमारी जो वार्म एयर है वो यहाँ से राइज करेगी, उसके बाद ये एक और सेल बनाएगी जिसको हम बोलते हैं नेक्स्ट जो हमारा लैटिट्यूड्स में आता है उसको हम बोलते हैं फेरल सेल। ये नॉर्थ में भी बनेगा और वैसे ही साउथ में भी बनेगा। तो ये हमारा जो है वो फेरल सेल है जो हॉर्स लैटिट्यूड और पोलर फ्रंट्स के बीच में बनता है। इसी की तरह जो हमारी ईस्टर्लीज हैं वो भी हमारे जो ओशनिक currents हैं उनको इन्फ्लुएंस करेंगी और लास्ट में बनाएँगी हमारे पोलर सेल। पोलर सेल हैं वो हमें देखने को मिलते हैं 60 degree south up to 90 degree south, और वैसे ही नॉर्थ में देखें तो 60 degree north to 60 degree south. Factor है हमारे पास वो आता है टेम्परेचर, और the differential heating of the sun at the equator and the poles causes a difference in the temperature of oceanic water. तो अगर हम अर्थ की बात करें तो अर्थ जो है वो हमारे एक एक्सिस पे घूमती है फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, कि वेस्ट टू ईस्ट जो इसकी डायरेक्शन है और ये हमारा जो सन है तो इसकी जब रेज आएँगी तो वो डायरेक्टली हमारे इक्वेटर पर आती हैं, पोल्स पर जो है वो बहुत ज़्यादा उसकी रेज जो है वो इंक्लाइन हो जाती है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन आ जाता है, जिस वजह से क्या होता है हमारे सन की जो डायरेक्शन है, जो इसकी रेज है वो बहुत ज़्यादा इंक्लाइंड वे में आती हैं और यहाँ पर जो हमारी इक्वेटर है उस पर स्ट्रेट आती हैं, जिस वजह से जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन होता है बहुत ज़्यादा हीटअप हो जाता है। लेकिन जो हमारे पोल्स होते हैं वो कूल एरियाज होते हैं, फ्रिजिड जोन्स होते हैं, जहाँ पर हमें बहुत सारी आइस कैप या आइस शीट्स जो है वो देखने को मिलती हैं।
Equator, since the temperature is higher, the ocean water gets heated up and expands. कि जब हमारे जो वाटर है, जब हम वाटर को हीट अप करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो भी हमारे वहाँ पर मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो आपस में एक दूसरे से दूर जाते हैं, वो एक्सपेंड करते हैं। सो उससे क्या होगा, क्या होता है जो हमारा वार्म वाटर होता है वो लाइट हो जाता है और वो राइज करता है टुवर्ड्स द पोल। कि जितना भी हमारा जो इक्वेटोरियल रीजन है यहाँ पर हीट होने की वजह से क्या होता है, जो सर्कुलेशन होती है हमारे वाटर की वो यहाँ पर हाई टेम्परेचर टू की तरफ जो है वो मूव करना स्टार्ट करता है and cool water is denser and sinks. की जो हमारा वार्म वाटर जो होता है वो एक्सपेंड करता है जब वो हीटअप होता है, उसी के साथ क्या है वो राइज करता है। लेकिन जो हम है उसके बाद यहाँ पर हमारे पास क्या हुआ, एक लैंड मास है। तो यहाँ पर क्या होगा, जब यहाँ पर हमारे पास वेव्स आएँगी, यहाँ पर विंड्स आएँगी जो हीट होंगी वो इस सरफेस वाटर को क्या है हीट अप करेंगी, जिस वजह से क्या होगा ये राइज करेगा यहाँ पर। और ये जो हमारा नीचे की तरफ जो कूल वाटर था वो क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा इसमें डेंस हो जाएगा क्योंकि इसमें सैलिनिटी कम हो, इसी वजह से जो हमारा कूल वाटर होगा वो यहाँ पर सिंक होगा। क्योंकि अगर यहाँ पर अगर हम बात करें कि यहाँ पर जब हमारे पास एक वॉइड रह जाएगा, कि ये एरिया जब हमारे पास खाली हो जाएगा, जब हमारा वार्म वाटर राइज करेगा, तो उसको फिलअप करने के लिए जो हमारा यहाँ पर कूल वाटर है वो उसकी जगह ले लेगा और उसी के साथ जो हमारा एरिया होगा, जो हमारा लैंड के साथ एरिया होगा, यहाँ पर हमारे पास बनेगा अपवेलिंग जोन, और जो हमारा ये वाला एरिया होगा इसको हम बोलेंगे डाउन वेलिंग जोन। जो टेम्परेचर की वजह से यहाँ पर डाउन वेलिंग हुई हमारे कोल्ड वाटर की, और यहाँ पर अपवेलिंग होगी हमारे वार्म वाटर की। From the equator slowly moves along the surface towards the poles, while the cold water from the pole slowly creeps along the bottom of the sea towards the equator. कि यहाँ पर सर्कुलेशन अब कैसा होगा कि ये हमारी अर्थ है तो उस पे जितना भी हमारा हॉट वाटर होगा वो इक्वेटर टू पोल्स जाएगा, और वैसे ही जो कोल्ड वाटर होगा वो हमारा सिंक होकर क्या होगा वापस आ जाएगा हमारे इक्वेटोरियल रीजन में फ्रॉम पोल्स। बात करें तो यहाँ पर जो हमारे पास इक्वेटोरियल रीजन है यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर है, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है, क्योंकि यहाँ पर सनरेज क्या है डायरेक्ट पड़ती हैं। तो ये जो हमारा पोलर रीजन है ये कोल्ड होता है। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पर जो हमारा सन था वो दूर होने की वजह से क्या हुआ, पोल्स पे हमारे पास टेम्परेचर जो है वो कम होगा, लेकिन यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होगा। तो उससे वाटर की जो मूवमेंट है वो जो सरफेस फ्लो होगा वाटर का वो इस तरह से होगा कि जो हमारा कोल्ड वाटर है वो सिंक डाउन होकर क्या होगा इक्वेटर की तरफ आएगा, और उसी तरह जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन में जो हॉट वाटर होगा वो मूव होकर कहाँ पर हो जाएगा, कोल्ड वाटर में जाएगा। जी यहाँ पर भी हमारे पास एक हेडले सेल बनता है जिसमें वाटर की मूवमेंट होती है, और ऑन सरफेस अगर हम देखें कि ट्रोपोपॉज में हमारे पास एयर सर्कुलेशन होती है, इसी तरह से हॉट एंड कोल्ड में।
आता है salinity and the density of water also depends on its salinity. कि अगर हम सेलिनिटी की बात की बात करें और हमारी density की बात करें और इन्हीं के साथ रिलेशन में हमारे पास आता है टेम्परेचर, कि अगर हमारे पास टेम्परेचर जो है वो कम है तो उससे क्या होगा, जब अगर हमारा टेम्परेचर कम होगा तो वहाँ पर सेलिनिटी ज़्यादा होगी, क्योंकि कोल्ड एरियाज में क्या होता है आइसबर्ग्स देखने को मिलते हैं, जिनकी वजह से वाटर जो है वो ज़्यादातर सेलाइन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से उसकी density भी जो है वो भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। उसी के साथ अगर हम इक्वेटोरियल रीजन्स में देखें तो यहाँ पर क्या होगा, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा। उसी के साथ हमारी टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, जो हमारी सेलिनिटी है वो कम हो जाएगी। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वाटर जो है वो एक्सपैंड होगा, जिसकी वजह से उसकी density भी जो है वो कम हो जाएगी और वो एक्सपैंड होने की वजह से क्या होगा, राइज करेगा। Of water varies from place to place की सभी प्लेसेस पे जो हमारा वाटर है उसकी सेलिनिटी जो है वो डिफरेंट होती है। And waters of low salinity flow on the surface of water of high salinity while waters of high salinity flow at the bottom. कि अगर ज़्यादा हमारे पर ध्यान से देखें तो जो हमारा आइसबर्ग वाला एरिया है यहाँ पर फ्रेश वाटर जो है वो कम होगा, क्योंकि फ्रेश वाटर का क्या बन गया हमारे पास आइसबर्ग बन गया। तो इस वजह से क्या होगा, इस एरिया में हमारे पास सेलिनिटी है वो ज़्यादा होगी। उसी की तरह जो हमारे पास यहाँ पर density है वो भी ज़्यादा हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारा जो कोल्ड वाटर है वो यहाँ पर सिंक करेगा। उसी की तरह हमारे पास यहाँ पर जो एरिया है यहाँ पर डायरेक्ट सनरेज आएंगी, जिस वजह से ये जो हमारा वाटर है वो हीटअप होगा और राइज करेगा। तो अब यहाँ राइज होने की वजह से क्या होगा, जो हमारे पास ये एरिया बचेगा यहाँ पर हमारे पास कोई भी वाटर नहीं रहेगा, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, एक गैप आ जाएगा। इसी गैप को फिल करने के लिए हमारा जो कोल्ड वाटर है वो वार्म वाटर की तरफ आएगा। यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा अपवेलिंग जोन और यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा डाउनवेलिंग जोन। है the earth rotation and Coriolis force. तो अर्थ की रोटेशन की वजह से ही कोरियोलिस फोर्स जो है वो हमें देखने को मिलती है, जिसकी वजह से जो रोटेशन है उसकी वजह से क्या होगा, जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं या कोई भी ऐसी मूविंग ऑब्जेक्ट होगी वो अर्थ की रोटेशन की वजह से डिफ्लेक्ट कर जाएगी towards right in the northern hemisphere and towards left in the southern hemisphere. Are no exception कि इनके साथ भी ऐसा ही होता है। And under the action of Coriolis force the movement of ocean currents in the northern hemisphere is clockwise and in the southern hemisphere it is anti clockwise. कि अगर हम बात करें हमारे नदर्न हेमिस्फीयर की तो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, क्लॉकवाइज मूवमेंट होगी हमारे ओशनिक वाटर की, और उसी तरह जो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर है इसमें हमें देखने को मिलेगा कि जो वाटर है वो दूसरी डायरेक्शन में चलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, इसका काउंटर क्लॉकवाइज जो है वो हमें एक्शन देखने को मिलेगा ऑन the ocean currents. क्या होता है, अगर हमने ए ऑब्जेक्ट से बी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर कुछ मूव करना है तो उससे क्या होगा, ये डिफ्लेक्ट हो जाएगा टुवर्ड्स राइट। उसी तरह सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, it will deflect towards the left, कि उसका एक्चुअल पाथ जो है वो ये था, लेकिन यहाँ पर स्ट्रेट जाने की बजाय ड्यू टू अर्थ रोटेशन जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो राइट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा इन नदर्न हेमिस्फीयर, और उसी तरह सदर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्ट हो जाएगा टुवर्ड्स लेफ्ट।
टू ईस्ट जो हमारी मूवमेंट है, हमारे अर्थ की रोटेशन जो है, उससे क्या होता है कि जो भी हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो एक्चुअल उसकी जो लोकेशन होती है, अगर उसको एक प्लेन व्यू में देखें कि जो एक ऑब्जेक्ट को हमने ए टू बी पॉइंट पर मूव करना था वो due to rotation of earth क्या होगा, डिफ्लेक्ट हो जाएगा। और इसका जो डिफ्लेक्शन है, जो इसका मूवमेंट है, वो चेंज होता है in northern hemisphere and southern hemisphere की। नॉर्दर्न में क्या होगा, देखते हैं कि अगर ये हमारी अर्थ है तो ये कंटिन्यू क्या है, अपनी एक्सिस पर रोटेट करती है। तो उस वजह से क्या होता है, अगर कोई भी जो एयर में हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट है, जो मूविंग ऑब्जेक्ट है, अगर आप एक प्लेन की बात करो तो प्लेन से क्या होगा, जब वो एक्चुअल एयर में आएगा तो उससे क्या होगा, अगर उसको दो घंटे की फ्लाइट है तो दो घंटे में क्या होता है, जो हमारी अर्थ है वो मूव कर जाती है ड्यू टू इट्स रोटेशन। तो उससे क्या होगा, जो हमारा एयर में है, जो प्लेन ऑलरेडी एयर में, उसको उसी अकॉर्डिंग जो है वो अपनी लैंडिंग करनी पड़ती है। उसका एक्चुअल पाथ कभी भी ऐसा नहीं होता, जो हमारे प्लेन्स होते हैं वो हमेशा अर्थ की तरह ही जो हमारा पाथ होता है वो डाइवर्ट हो जाता है। अगर वो हमारे नदर्न हेमिस्फीयर में हो तो वो टुवर्ड्स राइट डिफ्लेक्ट होते हैं, और अगर उसी तरह वो अगर हमारे पास सदर्न हेमिस्फीयर में है तो वो हमारे लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट होकर प्लेन को जो है वो लैंड कराते हैं। ऑब्स्ट्रक्शन ड्यू टू लैंड की जब भी कोई लैंड मास जो है वो एज ए ऑब्स्ट्रक्शन आता है किसी भी direction of flow of ocean currents में, कि जहां पर भी हमारे ocean current जो है वो फ्लो करते हैं किसी भी डायरेक्शन में, वहां पर अगर कोई लैंड आ जाए तो उससे भी क्या है एक ऑब्स्ट्रक्शन मिलता है हमारे ocean currents को, और वहां से क्या हो जाते हैं जो हमारे ocean currents हैं वो डिफरेंट डायरेक्शंस में फ्लो करना स्टार्ट कर देते हैं। उसी तरह अगर एग्जाम्पल लें हमारे साउथ इक्वेटोरियल करंट का इन अटलांटिक ocean, उससे क्या होता है, जैसे ही साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट हमारे पास आता है, जो हमारी साउथ इक्वेटोरियल करंट है वो डिवाइड हो जाती है in Brazilian current and flows in the south in the Atlantic Ocean. कि अगर ये हम मैप की बात करें तो यहाँ पर जो हमारे पास साउथ इक्वेटोरियल करंट था, ये जैसे ही लैंड मास से टकराता है ये बन जाता है south equatorial current in northern. South में देखें तो यहाँ पर ये बन जाती है एक warm current, that is Brazilian current. तो इससे क्या होता है, अगर अब यहाँ पर टाइप्स ऑफ ocean currents, तो अब यहाँ पर दो क्लासिफिकेशन होती हैं on the basis of depth, और उसी की तरह उसके बाद हमारे पास जो क्लासिफिकेशन आती है वो आती है on the basis of temperature. तो यहाँ पर अगर हम बात करें on the basis of depth की, डेप्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारे पास आते हैं सरफेस करंट जो सरफेस पे रहते हैं और ये कवर करते हैं around ten percent of all the water in the oceans. Metres के ocean तक जो हमारे पास जो currents हमारे पास मूवमेंट आती है उसको हम बोलते हैं सरफेस currents. और जो उसके बाद हमारे पास आती है डीप वाटर currents, वो आती हैं up to ninety percent of the oceanic water and these waters move around the ocean basins due to variation in density and gravity. कि density, सैलिनिटी एंड टेम्परेचर बहुत सारे वेरिएशंस की वजह से क्या होता है, जो हमारे डीप वाटर currents होते हैं वो बहुत डिफरेंट और ocean बेसिन्स में जो है वो ये मूव करते हैं। Density difference is a function of different temperatures and salinity. The, these deep water sinks in the deep ocean basins at high latitudes where the temperature are cold enough to cause the density to increase. कि यहाँ पर जो हमारे पास density है ये high latitudes to low latitudes में यहाँ पर ट्रेवल करता है, कि जहाँ पर हमारे पास हाई प्रेशर जोन्स थे वहां से लो प्रेशर जोन्स में जो है वो ट्रेवल करता है।
On the basis of temperature की टेम्परेचर के बेसिस पे हमारे पास आ जाते हैं कोल्ड एंड वार्म currents. तो जो कोल्ड currents हैं वो आते हैं कोल्ड वाटर को वार्म वाटर के एरियाज में लेकर, जो होते हैं from high latitudes to low latitudes. कि पोलर रीजन से जो हमारे इक्वेटोरियल रीजन में जो हमारे currents आते हैं उनको हम बोलते हैं cold currents, and these currents are usually found on the west coast of the continents in and in the anti clockwise direction in northern hemisphere and in counter clockwise direction in southern hemisphere. कि ऑपोजिट हो जाते हैं दोनों ही हेमिस्फीयर में due to Coriolis force, and in low and middle latitudes and on the east coast in the higher latitudes and in northern hemisphere. आते हैं warm currents that bring warm water into cold water areas. की लो टू हाई लैटिट्यूड्स में जब वाटर जाता है तो उसको हम बोलते हैं वार्म currents, और ये जाते हैं equatorial region to polar regions में, जहां पर हमारी जो वार्म वाटर है वो एक्सपेंड करता है और वो टुवर्ड्स पोल जो है वो ट्रेवल करना शुरू करता है। And are usually observed on the east coast of continents in the low and middle latitudes. और उसके बाद जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है they are found in the west coast of continents in high latitudes. बात करें तो जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उसमें जो हमारी कोल्ड currents होंगी उनमें हमें डायरेक्शन देखने को मिलेगी क्लॉकवाइज, लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में इसका ऑपोजिट हो जाएगा, यहाँ पर हमें मिलेगी काउंटर क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज। उसी तरह जो हमारे जितने भी हमारे कोल्ड currents हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो हमें मिलेंगे हमारे, लेकिन जो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर में है उसमें हमें देखने को मिलेंगे हमारे सारे कॉन्टिनेंट्स के ये वेस्टर्न कोस्ट पर है वो भी ट्रेवल करेंगे लो टू हाई लैटिट्यूड्स। और ईस्ट कोस्ट जो है वो हमें देखने को मिलेगी हमारे लो लैटिट्यूड्स में, कि जितने भी हमारे कोस्ट हैं जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जितने भी हमारे ईस्टर्न कोस्ट हैं वहां पर हमें वार्म currents देखने को मिलेंगी, लेकिन जो हमारा में हमें देखने को मिलेंगी eastern side of the continents. आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें एंड कमेंट करें, और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले।